जय हिंद, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल स्काउटिंग सीखो और सिखाओ में स्वागत है। आप सभी को स्काउटिंग सीखो और सिखाओ यूट्यूब चैनल के तरफ से मेरी और मेरे परिवार की तरफ से आप सभी व्यूवर्स को नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। नया साल मुबारक हो। हेलो दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद इसराइल। आज मैं आपको बताने वाला हूं द्वितीय सोपान के क्वेश्चन नंबर चार के सी पॉइंट को बताऊंगा। इस क्वेश्चन में दिया है कि अपनी स्थिति से विभिन्न वस्तुओं की दिशा और दूरी ज्ञात करने के लिए कंपास का प्रयोग। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी स्थिति से विभिन्न वस्तुओं की दिशा और दूरी ज्ञात करने के लिए कंपास का प्रयोग। आप ध्यान से सुनिए, एक बार मैं फिर इस क्वेश्चन को पढ़ देता हूं, जिसमें दिया है कि अपनी स्थिति से विभिन्न वस्तुओं की दिशा और दूरी ज्ञात करने के लिए कंपास का प्रयोग करें, मतलब कि दिशा और दूरी को ज्ञात करें। तो मैं आपको दो तरीके से दिशा और दूरी को जानने या ज्ञात करने का तरीका बताऊंगा। पहला है भूगोल के समपटल सर्वेक्षण विधि के द्वारा एक स्थान से किसी दिशा और दूरी को कंपास व उपकरणों की सहायता से नापना या ज्ञात करना, और दूसरा है स्काउटिंग विधि के द्वारा एक स्थान से किसी दिशा और दूरी को कंपास व उपकरणों की सहायता से नापना या ज्ञात करना। मैं आपको दोनों तरीके से बताऊंगा कि किस तरह से हम दिशा और दूरी को कंपास का प्रयोग कर दिशा और दूरी को जान सकते हैं। चूंकि यह स्काउटिंग गाइडिंग में पूछा है तो मैं आपको स्काउटिंग गाइडिंग की भाषा में भी समझाऊंगा और बताऊंगा। पहला है भूगोल के समपटल सर्वेक्षण विधि के उपकरणों के द्वारा। तो उपकरण में कौन-कौन सी चीज़ें या उनका नाम क्या होता है, सबसे पहले हम यह जान लेते हैं। तो पहला है ट्राइपॉड, इसके बाद दूसरा है प्लेन टेबल यानी ड्राइंग बोर्ड, इसके बाद तीसरा है एलिडेड जो स्केल नुमा होता है, इसमें एक आइन वेन यानी नेत्र फलक और दूसरा ऑब्जेक्ट वेन यानी दृश्य फलक, और ऑब्जेक्ट वेन में धागा होता है, नेत्र फलक में से देखा जाता है, इसमें धागा नहीं होता है। इसके बाद चौथा है कंपास जो उत्तर दिशा का ज्ञान कराता है। इसके बाद पांचवा है स्पिरिट लेवल, यह ड्राइंग बोर्ड को बराबर रखने के लिए होता है। इसके बाद छठवां है साहुल युक्त चिमटा जो केंद्रित करने के लिए होता है। इसके बाद सातवां है खूंटी या किल जो जमीन पर केंद्रित स्थान होता है यानी केंद्र स्थान होता है, वहां जमीन में गाड़ देते हैं। इसके बाद आठवां है ड्राइंग पिन यानी पेपर या कागज को पिन अप कर स्थिर रखने के लिए। इसके बाद नौवां है रेंजिंग रॉड यानी पाइप। इसके बाद दसवां है फीता जिससे दूरी ज्ञात करते हैं। तो इन उपकरणों को सेट करते हैं।
तो इन उपकरणों को सेट करने का तरीका होता है जो इसे सेट करके ही बताया जा सकता है, तभी अच्छे से समझा जा सकता है। जो इस प्रकार से सेट करते हैं, चित्र में देखकर आप समझ सकते हैं। अब इन उपकरणों को सेट करने के बाद हम कंपास की मदद से उत्तर दिशा को ज्ञात कर लेते हैं। उत्तर दिशा को ज्ञात करने के बाद बाकी दिशाओं को चिन्हित कर लेते हैं, जिसमें हमें वस्तु की दिशा व दूरी ज्ञात करने में कोई दिक्कत न हो। तो सबसे पहले हम चारों दिशाओं का जो केंद्र बिंदु होता है वहां से हम एलिडेड की सहायता से चिन्हित की गई वस्तु इत्यादि की रेखाएं खींच लेंगे। फिर उन सभी चिन्हित वस्तु इत्यादि की दूरी ज्ञात कर लिख लेंगे। इसके बाद कंपास व सूत्र की मदद से दिशा और दूरी को ज्ञात कर लेंगे। दिशा को बहुत ही आसानी से ज्ञात कर सकते हैं, परंतु दूरी के लिए उतनी दूरी वाला बड़े कागज का तो इस्तेमाल नहीं न करेंगे, इसलिए उस दूरी को पैमाने की सहायता से ज्ञात करते हैं। जैसे माना केंद्र बिंदु से वस्तु यानी पेड़ की दूरी 25 फीट है, तो कागज पर दर्शाने के लिए फुट को सेंटीमीटर में बदलेंगे। तो माना एक सेंटीमीटर बराबर 5 फीट, तो 5 का भाग कर देने से 25 फीट की जो दूरी है वह हमें सेंटीमीटर में 5 सेंटीमीटर मिल जाएगा। और हम इस तरह बहुत ही आसानी के साथ दूरी को ज्ञात कर लेंगे। इसके बाद कंपास को अपनी स्थिति के केंद्र बिंदु पर कंपास की मदद से दिशा को ज्ञात कर लेंगे। इस तरह हम अपने स्थान से चारों तरफ के जिस जिस बिंदु को हमने चिन्हित किया है उन उन बिंदुओं को कंपास की मदद से दिशा और दूरी को ज्ञात करेंगे या कर सकते हैं। इसके बाद है स्काउटिंग की भाषा में दूरी और दिशा को ज्ञात करना। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि स्काउट गाइड का जो दिशा और दूरी ज्ञात करने के उपकरण होते हैं वह स्काउट गाइड अपने खुद के स्काउटिंग उपकरण यानी सामान से ही दिशा और दूरी को ज्ञात करते हैं। वह भूगोल की सर्वेक्षण वाले उपकरणों को साथ लेकर नहीं चलते। तो स्काउट गाइड जब कहीं जाते हैं तो उनके पास दिशा को ज्ञात करने के लिए कंपास होता है। जब हमें अपनी स्थिति से उत्तर दिशा का ज्ञान हो जाता है कंपास के उपयोग से, तो उस अपनी स्थिति से दाहिने बाएं आगे पीछे किसी भी दिशा को हम बहुत ही आसानी से ज्ञात कर सकते हैं कि यह दिशा या वस्तु इत्यादि किस दिशा में है। इसके बाद स्काउट अपने सहयोगी उपकरण की सहायता से यानी लाठी से उस दूरी को नाप कर पता लगा सकता है कि अपनी स्थिति से उस वस्तु की दूरी कितनी है। इस तरह दो चीजें दिशा और दूरी को नापने के लिए रहती हैं। पहला है कंपास और दूसरा है सहयोगी उपकरण लाठी।
वैसे तो स्काउट गाइड के पास दूरी नापने के बहुत सारी चीज़ें होती हैं। वह दूरी को अपने स्काउटिंग उपकरण के सहयोग से नाप सकता है। वह नापने की कौन सी विधियां होती हैं, मैं इसकी एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि किस तरह से हम दूरी को पता कर सकते हैं। तो स्काउट गाइड दिशा को ज्ञात करने के लिए कंपास को किसी समतल स्थान पर रखकर उसे चिन्हित कर उत्तर दिशा का पता लगाते हैं। उत्तर दिशा का पता लगाने के बाद केंद्र बिंदु से चिन्हित किए गए वस्तु को कंपास की सहायता से दिशा को ज्ञात करते हैं। उसके बाद उस केंद्र बिंदु के पास से उस स्थान की दूरी को नापेंगे। तो जैसा कि मैंने पहले ही आपको बता दिया है कि स्काउट के पास बहुत सारे उपकरण या जुगाड़ होते हैं दूरी को नापने के लिए, लेकिन मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ बताया है, लाठी। उस लाठी में स्काउट गाइड अपने जानकारी व विषम परिस्थितियों में सहयोग के लिए लाठी पर सेंटीमीटर से लेकर मीटर और इंच से लेकर फुट तक का निशान बनाए होते हैं, ताकि हमें कहीं पर भी दूरी, ऊंचाई या गहराई नापनी या अनुमान लगानी पड़े तो हम उसे अपनी लाठी की मदद से नाप सकें या पता लगा सकें। इस तरह हम कागज़ पर अपनी स्थिति से चिन्हित स्थान को इंगित कर दिशा और दूरी का पता लगा लेते हैं कि अपनी स्थिति से चुने हुए स्थान या किसी वस्तु आदि की दिशा और दूरी क्या है, वह कितने अंश के कोण पर है या वह किस दिशा में है या उसकी दूरी कितनी है। जैसा कि मैंने ऊपर ही बता दिया है कि दूरी को कागज पर कैसे बनाते या दर्शाते हैं। इस तरह हम अपनी स्थिति से उस वस्तु की कंपास से दिशा और दूरी को पैमाने की सहायता से सेंटीमीटर में बदलकर दूरी को बता सकते हैं। तो इस तरह कंपास से दिशा का ज्ञान हो जाएगा और लाठी से दूरी को नाप कर दूरी को पैमाने की सहायता से बदलकर उसे कम कर कागज पर सेंटीमीटर में ज्ञात कर सकते हैं या दिखा या दर्शा सकते हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का उदाहरण स्वरूप आंसर डिस्क्रिप्शन में pdf link है, आप वहां से लोड कर देख, समझ और लिख सकते हैं। तो दोस्तों स्काउटिंग से जुड़ी जानकारी देखने, पाने व जानने के लिए आप सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। जय हिंद।